राम प्रतिष्टा प्रेसंटेट बाई मंगलदी धूप और अगरदप्टी प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी आज हमारे राम आ गए मैं आज प्रभुस्री राम से छमाय आचना भी करता हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विवु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है। छमा याचना भी करता है। आज वो कमी पूरी हुई है। मुझे विश्वात है प्रभु राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे। भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है। संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली। मैं आभार व्यक्त करूँगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली। वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लग जाएगी। ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएगे। राम लला के इस मंदिर का निर्मां भारतिय समाज के शांती, धैरिय, आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है। हम देख रहे हैं कि निर्मां किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है। राम मंदिर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है। मैं आज उन लोगों से आहवान करूँगा। आईए आप मैसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर विचार कीजिए। राम आग नहीं है, राम उर्जा है। राम विबाद नहीं, राम संगधान है। राम सिर्फ हमारे नहीं है, राम तो सब के हैं। राम बरतमान नहीं, सिर्फ बरतमानी नहीं, राम अनंत काल है।